नमस्कार मैं हूँ आचल सिंग और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर आप सभी जानते हैं कि किस तरीके से अवैद कबजे को लेकर उत्राखंड में कई बार बवाल मच चुका है किस तरीके से मामला जो है वो कोड तक पहुँच चुका है लेकिन अब वहां के सियंग पुशकर सिंग धामी ने एक तगड़ा बयान दे दिया है और उन्होंने कहा है कि देव भूमी का जो सनातन स्वरूप है उसे हम बिगरने नहीं देंगे और मजार जहाद जो है वो हम जल से जल्द खत्म करेंगे अब जिस तरीके से पुशकर सिंग धामी ने बयान दिया है ये चर्चा का विशे बन गया है लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि उत्राखंड में आखिर ऐसा हो क्यों रहा है किस तरीके से वहां पर आबादी में जो बदलाव आ रहा है उसके बाद चर्चा का विशे वहां पर बन रही मजारे भी बन गई है दरसल कई सारे जो सरकारी जमीने हैं उस पर मजारे बना दी गई है इसके बाद एक रिपोर्ट में ये खुलासा हुआ है कि ये जो मजारे बनाई गई है एक शडियंत के तहट बनाई गई है इसके साथ ही कोई भी जो धार्मिक बिल्डिंग है या फिर भवन है उसके जब उसे बाद में रिपेर करना होता है तो डियम की अनुमत लेनी पड़ती है लेकिन जब ये मजारे बनी तो इस बीच ना तो डियम से परमिशन ली गई और ना ही जब इनकी इनको बाद में मरम्मत इनकी की गई तो उस वक्त भी किसी से अनुमत नहीं ली गई अब इसी लिए इस पर जब कुलासा हुआ तो सरकार ने ये कह दिया कि इस पर सक्त कारवाई की जाएगी पिछले दिनों हमने देखा कि कई सारी मजारों पर बुल्डोजर भी चला लेकिन एक बार फिर से सियम धामी ने जिस तरीके से बयान दिया है उसके बाद ये कहा जा रहा है कि अब उत्राखंड में बड़ा बदलाव हो सकता है और जो खबरे आ रही थी कि वहां पर किस तरीके से एक शर्यंत के तहट आबादी बढ़ाई जा रही है खास समुदाई की और डिमोग्रेफी में जो चेंज किया जा रहा है अब उसक्तिकारवाई सरकार कर सकती है अब इसमें फुलासा भी हुआ है जिसकी चर्चा हम आगी करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं सीम धामी का वो व बयान जिसकी चर्चा चारों तरफ हो रही है पुशकर सिंग धामी ने आरेस के मुख पत्र से बात करते ह वे बयान दिया और उन्होंने कहा कि सरकार ये जाच minute किस अधिकारी के कारिकाल में ब्रोम नहीं वंतिकर tam कि वन विभाग के सर्वे में यह बात सामने आई थी कि वन भूमी पर 1000 से जादा अवैद मजारे बना दी गई हैं सियम का ये भी कहना है कि ये कोई पीर बाबाओं की मजारे नहीं है बलकि मजार जहत का एक हिस्सा है और आसामाजिक तत्व यहाँ पर बस जाते हैं और वन विभाग को इसकी खबर भी नहीं मिलेगा अब इसी पर सियम धामी ने कहा कि ये जाच का विश्य है और हम जाच करेंगे और जो भी अधिकार इसमें लिफ्त पाए जाएंगे उन पर कारवाई की जाएगे इसके साथ इस यमधामी ने आगे भी बयान दिया और उन्होंने कहा कि सरकारी जमीन और अवैध कब्जों से मुक्त कराने के निर्देश दिये गए हैं पिछले दिनों चलाए गए अभ्यान के तहस से ज़ादा मजारे वन विभाग ने ध्वस्त कर दी हैं जबकि अन मजारों के ध्वस्ति करन की कारवाही भी जल्द होगी सरक के किनारे लोक निर्माड विभाग और राजस विभाग की जमीनों पर बने मजारों को हटाने के लिए भी सरकार द्वारा कारवाई की जा रही है वही सियमधामी ने आगे बयान देते हुए कहा कि सरकार ने विकास नगर परगना शेतर में करीब 9 किलो मीटर शेतर से अवैद कबजे हटवाए हैं यहां आतिकरमड पर बुल्डोजर चलवा कर सरकारी जमीनों को खाली करवाया किया है सरकार का यह भियान तब तक जारी रहेगा जब तक सरकारी जमीरों को अवैद कबजों से पूरी तरह से खाली नहीं करा लिया जाता मजार जहाद को रोकने के लिए सरकार किसी भी तरह कर राजनीतिक दबाव सहन नहीं करेगी इसके साथ ही उन्होंने सक्त लहजे में चेताउनी भी दी कि उत्राखंड देव भूमी है कोई सराय नहीं कि जो चाहे यहां आए और आकर सरकाली जमीन पर अवैद कबजा कर बस जाए उन्होंने ऐसे लोगों पर भूमाफियों की श्रिणी में रखकर उन पर गैंगस्टर रासुका जैसे कानून लगाने की भी चेताउनी दे दी है सियम धामी ने आगे बात करते हुए ये कहा है कि देश में सबसे सक्त धर्मांतरन सुधार कानून उत्राखंड में आया है क्योंकि उन्हें देव भूमी के सनातन स्वरूब की चिंता है यहां पर मिशनरियों के मनसूबों को सफल नहीं होने दिया जाएगा जो प्रलोबन देकर धर्मांतर करा रहे हैं साथ ही लब जिहाद जैसे मामलों को रोकना सरकार का दाई तो है इसलिए सरकार ने सक्त धर्मांतरन सुधार कानून बनाया है अब आपको बता दे जब से उनका ये बयान आया है कि सनातन स्वरूब को हम बिगरने नहीं देंगे और मजार जिहाद जो है मुसे रोकेंगे इसके बाद ही कई लोग इस पर बयान बाजी कर रहे हैं लेकिन ये चिंता का विशे बना हुआ है कि किस तरीके से जो देव भूमी है वहाँ पर एक खास समुदाय की आबादी बढ़ रही है इसकी मुख जो वजा है वो ये बताया जा रहा है कि वहाँ पर जो निर्मार कारे चल रहा है उसके चलते बाकी राज्यों से खास समुदाय के लोगों को वहाँ पर लेबर के लिए बुलाया गया है और उन्हें वहाँ पर सरकारे जमीनों पर बसा दिया गया है इसलिए आबादी में चेंजेस आ गये हैं इसके बाद अब सरकार भी सक्त हो गई है क्योंकि कई बड़े सवाल खड़े हो रहे हो और पिछली बार चुनाओं में ये मुद्दा भी उठाये गया था तो बीजेपी की सरकार वहाँ पर है सीधे तोर पर केंद सरकार और इसके साथ ही राजसरकार से सवाल पूछा जा रहा है बेरहाल जिस तरीके से सक्त आदेश दिये गए हैं सियमधामी के तरफ से और जो उन्होंने बयान दिया है इस पर क्या कुछ आपका कहना है कमेंट करके जरूर बताईएगा